सोलन में यातयात नीमों की उलंगना करने पर पुलिस द्वारा सकत कारेवाई अमल में लाई जा रही है जो भी नीम तोड़ता हुआ पाया जाता है उस पर तुरंद कारेवाई करते हुए 500 रुपे से लेकर 5000 रुपे तक का चलान किया जाता है ये जानकारी एस पी अभिशे की आदब ने मीडिया को दी उन्होंने बताया कि सोलन जिला में यातयात नीमों की बहुत ज़्यादा उलंगना की जा रही थी बिना हैलमेट डाले दो पहिया बहान युबा चला रही थे जिस कारण दुर्गटनाओं में युबाओं को अपनी जान से भी जालकों को यातयात नीमों के बारे में अपकत करवाया जाता है अधिक जानकारी देते हुए एस पी अभिशे की आदब ने बताया कि ही माशल में दुर्गटनाओं का अंकड़ा बढ़ता जा रहा है दुर्गटनाओं को रोकने के लिए बिशिश अवियन चलाया जा रहा ह जगा जगा ओबर स्पीड को रोकने के लिए नाके लगाई चा रही है जो भी चालक ओबर स्पीड करता नजर आता है उसका चालान काट कर ओबर स्पीड ना करने के लिए जागरू किया जाता है उन्होंने बताया कि पिछले कल बविन धाराओं में 388 चालान काटे गए और काफी संख्या में लोग इंजर्ड भी होते हैं, डेट्स भी होते हैं, तो इसी को कम करने के लिए सुरन पुले से एक अभियान चला रही है, जिसके तहत हम जो भी इंपॉर्टन्ट हेड्स में हम चालान कर रहे हैं, तो इसी केम्पेंग के तहत हमारी कोशिश यह है कि डेली हम लोगों को अवेर भी करें संबंद में और उनका चालान भी काटें, जिससे उनकी जान भी बचे और बाकि उन्हों की सुरक्षा भी रहे, तो इसी अवियान के तहट हम डेली काफी संख्या में ओवर स्पीडिंग के नाके भी लगा रहे हैं, और जहां जहां इस तरह यह वालेशन पान जा रहे हैं, उनका चालान भी जा रहे है। और आगे भी हमारी कोशिश यही है कि लोगो हम अवैर करें, ट्राफिक वालेशन को लेके और जहां हमें देखेगा कि लोग नहीं मान रहे हैं या ज़रूआत है तो हम चालान भी किये जाएंगे। लेकिन पर्पज चालान करना नहीं है, पर्पज यह है कि लोग ट्राफिक रूज का पालन करें और अपनी सुरक्षा और दूसरों की सुरक्षा भी सुनेश्यत है।